दोस्तों यहाँ पे बाते चल रही है केरियर को लेके आपको बताते चलें यहाँ पे सभी लोग जिम वाले एरिया में बैठे रहते हैं और जो जैस्मीन है वो निक्की से पुछती हुई नजर आती है कि निक्की तुमको स्टार्टिंग से ही एक्ट्रेस बनना था या फिर ये सब बाद में डिसाइड हुआ तो दोस्तों यहाँ पे निक्की का जबरजस्त जवाब रहता है और वो कहती हुई नजर आती है कि मुझे जजज बनना था और इसी पे इजाज खान जो है वो बहुत जादा हसते हुए नजर आते हैं और कहते हैं तुझे जजज बनना था तुम जजज बन गई थी या फिर कोई फैमिली में ऐसा था जो पहले से जजज था फिर तुमको ये भूच सवार हुआ तो यहाँ पे जो निक्की है वो ये कहती हुई नजर आती हैं कि मुझे छोटा मोटा नहीं बलकी सुप्रीम कोट का जजज बनना था और वो ये भी कहती हैं कि मैं बहुत जादा लौ में इंट्रेस्ट रखती थी तेहां पे इजाज खान और ज्यादा थोड़ा सा हसने लगते हैं कि Supreme Court का judge बनना इतना आसान नहीं है और Supreme Court के judge बनने के बाद निक्की ये भी कहती है कि मेरी मासी जो है वो judge है और उन्हीं से मुझे थोड़ी बहुत प्रेड़ना मिली है और वहीं से मैंने सोचा था कि मैं law करूंगी और law में मुझे बहुत जादा interest था तो दोस्तों इसी बात पे जो है सभी लोग थोड़ा बहुत हसने लगते हैं और कहते हैं सच में तुमको जज बनना था सुप्रीम कोट का वो भी तो दोस्तों यहाँ पे जैसमीन कहती है कि वा यार तब तो अच्छा था तुम बन जाती सुप्रीम कोट की जज तो यहाँ पे इसी बात पे चाचा होती रहती है तो दोस्तों इस बारे में आपका क्या है कहना कि निकी तमबुलिया को जज बनना था कमेंट सेक्षन में लिख के अपनी राय जो है जरूर बताएं सब्सक्राइब कर दोस्तों बॉलिवूड बाजार ताकि आपको हर अपडेट मिले सबसे पहले